App daily के न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों app daily के न्यू वीडियो में आज हम बात करने वाले Picsart all photo editor video application के बारे में। ये एप्लीकेशन क्या है, इस एप्लीकेशन को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में। ये एप्लीकेशन एक photo editor and video editor application है, जिसमें अगर आपको फ़ोटो एडिटिंग करना है तो वो भी आप यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको वीडियो एडिटिंग करना है तो वो भी आप इस एप्लीकेशन की मदद से कर सकते हो। तो किस तरह से यूज़ करना है इस एप्लीकेशन को और न्यू अपडेट के बाद आप किस तरह से photo editing and video editing कर सकते हो तो मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक के ज़रूर देखना है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस एप्लीकेशन को आपको यूज़ करने के लिए यहाँ पे आपको ओपन का ऑप्शन दिखाई दे रहा हूँ, यहाँ पे आपको इसको ओपन कर लेना है। जिससे आप ओपन करते हैं तो थोड़ा आपको वेट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन कुछ इस तरह से यहाँ पे ओपन हो जाती है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से अकाउंट क्रिएट करने का बोलती है। अगर आपको गूगल से करना चाहे तो वो भी आप कर सकते हैं, फेसबुक से करना चाहते हैं तो वो भी आप इस एप्लीकेशन की मदद से कर सकते हैं। नहीं तो यहाँ पे आपको ऊपर की साइड स्किप का ऑप्शन दिया होता है, अगर आपको इसको स्किप करना है तो स्किप भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से इसको स्किप कर देता हूँ। स्किप करने के बाद यहाँ से कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाती है। यहाँ पे परमिशन मांगता है, एक्सेस मांगता है, यहाँ से आपको अलाउ कर देना है। जिसे आप अलाउ करते हैं तो यहाँ पे एप्लीकेशन कुछ इस तरह से यहाँ पे ओपन हो जाती है। यहाँ पे आपका जो भी गैलरी का इंट्रो होता है वो फोटो वीडियोस जो भी होते हैं वो आप यहाँ से ईजिली तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको सिंपली तरीके से फ़ोटो एडिटिंग किस तरह से करना है तो मैं आपको बताता हूँ। सिंपली आपको जो भी फ़ोटो को एडिट करना है उसको सिंपली तरीके से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, जिससे कि मैं यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट कर देता हूँ। फोटो को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको ऊपर का कट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जिससे आप इस पे क्लिक करते हो यहाँ पे आप देख सकते हैं फोटो आपका कुछ इस तरह से सामने आ जाता है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से अलग अलग तरह के इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं नीचे की साइड। तो इनका यूज़ करके आप फोटो एडिटिंग कैसे कर सकते हो ज़बरदस्त तरीके से, तो मैं आपको बताता हूँ। सिंपल यहाँ पे आपको इफेक्ट का ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जिससे आप इस पर क्लिक करते हो कई सारे यहाँ पे आपको अलग अलग तरह के इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं, अलग अलग तरह के जैसे कि इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। और जो आपको ये ट्राई वाले इफेक्ट दिख रहे हैं, इसके लिए आपको यहाँ पे प्रीमियम परचेस करना पड़ेगा, जब भी आप ये ट्राई वाले फ़िल्टर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो बाकी जो जिस पे ट्राई नाउ नहीं है उस पर उसको आप उस फिल्टर को फ्री में भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको फ्री में यूज़ करके यहाँ पे बताता हूँ। सिंपल ये यूज़ हो चुका है फ़िल्टर, राइट का ऑप्शन दिखा है, राइट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जिससे आप क्लिक करते हो यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको नीचे की साइड आ जाना है। यहाँ पे आपको आगे आने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से ये ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जिससे आप इस पे क्लिक करते हो अलग अलग तरह के यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। और जितना चाहे उतना आपके फ़ोटो में आप उसको डाल के बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे एडिटिंग कर सकते हो। नीचे की साइड यहाँ पे आपको शेडो का ऑप्शन दिखाई देता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है।
शेडो के ऑप्शन पे आप जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोटो मेरा नॉर्मल था तो किस तरह से यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे एडिटिंग हो चुका है। तो ये शेडो वाले जो फीचर है आप बिल्कुल फ्री में आपके मोबाइल फ़ोन में आसानी से यूज़ कर सकते हो। तो जो आपको अच्छा लगता है तो आपके हिसाब से उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और आपके फ़ोटो में आप उसको यूज़ कर लेना है। तो फ़ोटो यहाँ पे मेरा बन के रेडी हो चुका है। और भी आपको फीचर मिल जाते हैं जिसको आपको यूज़ करके एडिटिंग कर लेना है। यहाँ पे आपका फ़ोटो रेडी हो जाता है तो यहाँ पे आपको राइट का ऑप्शन दिखता है तो यहाँ पे राइट के ऑप्शन पे आपका क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे आपको फ़ोटो का अगर सेव करना है तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखता है, सेव का ऑप्शन दिखता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो ऊपर की साइड यहाँ पे लिखा हुआ आता है फ़ोटो यहाँ पे मेरा सेव हो चुका है। तो बैक साइड आपको आ जाना है। बैक साइड में आ चुका हूँ, जिससे मैंने फ़ोटो फ़ोटो को एडिट किया है, इसी तरह आप यहाँ पे वीडियो को भी इजीली तरीके से यहाँ पे एडिट कर सकते हो। तो मेरा जो फ़ोटो मैंने एडिट किया था वो किस तरह से बन के रेडी हो चुका है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो मैं आ चुका हूँ गैलरी में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मेरा नॉर्मल फ़ोटो था तो किस तरह से था, नॉर्मल फ़ोटो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो नॉर्मल फ़ोटो कुछ इस तरह था मेरा और एडिटिंग फ़ोटो कुछ इस तरह से मैं आपको बताता हूँ। तो एडिटिंग फ़ोटो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे एडिट हो चुका है इस एप्लीकेशन की मदद से। तो इसी प्रकार इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आपके मोबाइल फ़ोन में आप photo editing and video editing आप आसानी से यहाँ पे कर सकते हो।